चलिए बस्ता, let's get started with today's tech news और क्या जबरदस्त खबरे लेके आए हो आपके लिए absolutely bomb खबरे हैं आज दोस्तों लेकिन खबरों का सिलसरा चालू करने से पहले दोस्ता अगर पहली पर हमारे चैनल पर आए हैं तो subscribe करना मत भूलिए बेल आइकन बजाए है, आल कीजिए ताकि हमेरे वीडियो के सब नोडिफिकेशन आपको मिल जाए जैसे हम वीडियो अप्लोड करते हैं और आज का जो वीडियो है दोस्तों वो है, best earphones under 500 budget earphones आपको चाहिए, फ्लाक्शिव पले होंगे तो मत देखिए आपको अगर अच्छे wired earphones चाहिए, तो जरूर देखेगा आज का वीडियो चलिए, पहली जो tech news है तोस्तों, बहुत important है क्या PUBG unban होने वाला है, पिछले कुछ दिनों से बहुत सरे लोग ये कह रहे हैं कि PUBG unban होने वाला है मतलब बैन हट जाएगा, तो it is not going to happen, yes, that's true दोस्तों, OnePlus ने उनका जो 80 ये फोन आने वाला है, उसका जो charger हो रहा है उसके लिए टीजर वीडियो डाल दिया है, clearly दोस्तों, उनका जो वार्प चार्जर होने वाला है 80 is coming on that date, कल ही बता दिया था वैसे दोस्तों, बात करते हैं कल के पॉल की, कल में हमने पूछा, कल नहीं, आज ही डाला पॉल दोस्तों और हमने पूछा था कि IPL जो है, अब किस पे देखते हो, स्मार्टफोन टीवी आप देखते ही नहीं हो, 29% IPL देखते ही नहीं है 53% लोग टीवी पे देखते हैं, only 18% लोगो ने कहा कि हम स्मार्टफोन पे देखते हैं मुझे लगाता कि स्मार्टफोन पे और भी ज्यादा लोग देखते होंगे, no, that's not the case पादव शेट जी ने आग एक बहुत ही क्रिप्टिक टीजर वाला ट्वीट डाल दिया, Project S उनको लगाता हमें समझ में नहीं आएगा, ऐसे कैसे हो सकता है दोस्तों उनके जो स्मार्टफोन आ रहे हैं, S&S Pro, Realme Smart Watch S & S Pro जो आने वाले BIS website के उपर भी certified होगे, तो वही है ये Project S, Realme के smartwatch पट उससे भी बड़ी खबर है जो Realme की तरफ से आ रही है, वाइबो के उपर क्सूची चेज, ये जो है दोस्तों, Realme के, उन्होंने कहा है कि जबरदस्त एक phone आने वाला है, hot new product आने वाला है जिसके उपर Realme UI 2.0 होगा, अब आप मुझसे गेस करने को पूछते हो, तो मैं तो कहूंगा, कि it is going to be a flagship level Realme, पिछले कुछ दिनों से, in fact कुछ दिनों क्यों, महिनों से उनका flagship level का नहीं आया होगा, तो शायद ये जो phone होगा, Realme UI 2.0 पे आएगा, Android 11 पे होगा, साथ में, that जो सालों से मैं कोशिश कर रहा हूँ, 2018 में वीसा नहीं मिला, नहीं, 2019 में वीसा नहीं मिला, इस साल, जी हाँ, pandemic की वैसे, but whatever, अगले साल जो होने वाले हो, March में नहीं होगा, it is going to happen in June, yes, June 28 से लेके, तीन दिनों तक चलेगा, so interesting, बढ़ा दिये, ताकि offline कर सके, March में, possibility कम ल जी हाँ, यह जो फोन है, यह का launch हो गया है, आपने शायद उसका launch event भी देखा होगा, interesting phone है, दोस्तो, मुझे तो अच्छा लगा, exynos 990 है, ठीक है, लेकिन अगर आप colors वगेरे देखते हो, and 6GB RAM, 8GB RAM, ऐसे अलग-अलग variants वगेरे आते है, flagship level के, उसका display भी 120Hz AMOLED display है, overall उतना ही नहीं दोस्तो, उनका full-on F41, उसका launch date आगया है, yes, it is going to launch on October 8th, yes, October 8th को launch होगा, और उसमें भी Super AMOLED display वगेरे होने वाला है, 6000 mAh की बैटरी होगी, exynos 9611 प्रोसेसर होने वाला है, yeah, these are the leaked rumors, but बहुत ही interesting लग रहा है, and aggressive price point पे आने वाला है, ऐसे कहा रहा है, let's wait for it, October 8th, again, not very far, वैसे दोस्तो, एक रिमाइंडर, जिया, tech news अच्छी लगती है, अगर अच्छी लगती है, अगर अच्छी लगती है, दोस्तो, like ठोक दीजे, अच्छी नहीं लगती है, no problem, पुरी tech news देखे, लेकिन comment ज़रूर की जगा, एक गंटे के अंदर, you know what happens, hearts, likes, replies, मे दिख रहा है, exynos 2100, oh my god, leap, big leap आ गई है, और जबर्दर स्कोर आए हुए, मतलब आप अगर 865 के साथ भी compare करते हो, they are much better scores, so it's just not going to be exynos 1000, exynos 1000 आने वाला है, but 2100 भी होने वाला है, बहुत ही जल्दी, बीच में 1000 से 2100 तक, nothing. work from home की वज़े से बहुत सारी चीजे चेंज हो गई है, demand for tablets has grown in a crazy way, पहली बार पिछले कुछ सालों में ऐसे हुआ है, कि big screen tablets जो है, उनकी जो demand है वो बढ़ गई है, strategic analytics ने एक report लेके आए है, जिन में उन्होंने ये कहा है, कि ऐसे पहली बार हुआ है, that's what happens, circumstances change हो जाते है, demand भी change हो जाते हैं, हम काम करने का तरीका बदल देते हैं, तो बहुत सारी industries पे difference आजाता है, जैसे की tablets, they are reviving now. Oppo का भी TV आ रहा है, दोस्तो, Realme के तो आ गए, अब उसके parent company, Oppo का TV आने वाला है, October में, yes, we have now every smartphone company launching TV, इंफिनिक्स भी launch कर रहा है, उनका TV तो सोची है, बाकी का तो क्या, Xiaomi, Realme, Vivo, उनके भी TVs आ गए हैं, इधर आने बाकी हैं, लेकिन वो भी आ जाएंगे, very soon, वैसे quickly बो दोस्तो, Instagram पे अगर हो, Instagram Reels जो है, वो अब expand कर रहा है, बहुत सारे नए features आ रहे है, ज्यादा लंबे Reels अब आपके खीच पाओगे, extended time है, बहुत सारे नए editing के features वागरे आ रहे है, यह जो TikTok का vacuum, TikTok ने जो vacuum create किया है, सभी कोशिच कर रहे है, fill up करने के लिए, and to gain that popularity, Instagram Reels is not for you. अब आने के बाद देखेंगे, हमारे हाथ में आने के सिवाँ, मैं तो कुछ नहीं कहुँँगे. जो भी चल रहे है, उसके links मैंने नीचे description में दिये हुआ है, जरूर जाके देखिएगा, अब वक्त होता है, tracking tech treasure run का, जिया कुछ दिखा, आज की tech news में इधर उधर राजबा जो आगे पीछे, अगर दिखा जाईए, अब वक्त होता है, इस tech news के सबसे important segment का, आपका नाम लेने का, हमारे superstars का नाम लेने का, कलके हमारे 3 superstar featured commenters है, पवन जाधो, शुब मंडल, अमीर अली, congratulations, lovely, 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 lovely comments, दोस्तों, ऐसे ही रोज comments करते रही है, ऐसे ही रोज मैं आपके comments पढ़ता रहूँगा, ऐसे ही आपका नाम लेता रहूँगा, चले दोस्तों, आज के मारे tracking tech news episode number 839, खतम होती है, इतरी अच्छी लगी, yes, do that, अगर बूल गए, like जरूँगे, subscribe नहीं हो करें, sharing करना आपके हाथ में, remind करना मेरे हाथ में, दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो तक keep tracking and stay safe.